हलो स्टूडेंट्स हलो स्टूडेंट्स गुट मॉर्निंग अब्रिवन नाओ वी गोईंग स्टडी जी की क्लास ओके बिट्टा अब हम अपनी नो एंड ग्रो की बुक है ना इसी में आपके दो पार्ट्स है मैंने आपको बताया था आपके आधे पार्ट में साइन्स है एंड आधा पार्ट आपका जी के है तो अब इसी बुक से हम अपनी जी की क्लास चलने पढ़ने जा रहे हैं और आज जाब की जी की क्लास का टॉपिक क्या है मैं आपको दिखाती हूँ क्या पढ़ेंगे हम आज आज हम पढ़ेंगे इंसेक्ट मतलब क्या होता है कीड़ा मकोड़ा एनिमल साउंड मैंने आपको पढ़ाया था इससे पहले लेशन 19 क्या था एनिमल साउंड था ना मैंने आपको पढ़ाया था एनिमल साउंड तो एक बार आप मुझे बताएंगे आप मुझे बताओगे, elephant, elephant को sound क्या होता है, trumpet होता है, ऐसे ही आपको सारे sounds learn कर लेने हैं, जब school open होगा, तो तो सुना ही जाएगा, जो भी teacher आपको पढ़ाएंगी, तो वो आपसे ये सब पुछेंगी, ठीक है, insects name, क्या पढ़ने जा रहे हैं हम लोग, insects name, मतलब कीडा, चलिए, अब देखते हैं हम, सबसे first में देखिए, क्या है cockroach, insect की spelling पहरे आप पढ़ लीजिए, I-N-S-E-C-T-S, insects, insects मतलब कीडा मकोडा, अब देखिए cockroach, cockroach देखा है आपने, देखा होगा घर में कहीं पर भी, cockroach, C-O-C-K-R-O-A-C-H, cockroach then spider, yes, P-I-D-E-R, spider, spider means क्या होता है, मकडी होता है, क्या होता है, मकडी then wasp, क्या है यह, wasp, W-A-S-P, wasp, and fourth picture किस चीज की है, mosquito, रात को बहुत परिशान करता है न, सोनी नहीं देता जल्दी M-O-S-Q-U-I-T-O, mosquito, and, ant, यह क्या किस की पिक है, ant की, ant means gt, mosquito means मक्चर, and ant means gt, ant, ant means gt, इसके बाद यह देखो, यह जो orange color का है, यह क्या है, ladybird, ladybird मतलब होता है, khatmal, क्या होता है, khatmal, l-a-d-y-b-i-r-d, ladybird, ladybird means khatmal इसके बाद देखिए, grasshopper, g-r-a-double-s-h-o-double-p-e-r, grasshopper, grasshopper means tiddy, क्या होता है, tidda, housefly, यह देख रहा है न, housefly, h-o-u-s-e-f-l-y, housefly, घर में ही देखने को मिलती है, और इसका नाम भी housefly है, इसको हिंदी में बोलते हैं, घरेलु मक्खी, क्या बोलते हैं, घरेलु मक् पिक्चर देखिए, बेटा, किसकी है, honeybee, honeybee, h-o-n-e-y-b-e, honeybee, honeybee होता है, मधुमक्खी, honeybee की वज़े से ही, हमें honey मिलता है, यह फूलो पर जाकर बैठती है, उनके रस को लेती है, और इसके बाद यह शहःद बनाती है, तब हमें honeybee की वज़े से हमें क्या प्राप्त ह होता है, हमें honey प्राप्त होता है, honey means शहद, यह पिक्चर देखिए, क्या है, butterfly, butterfly कैसी होती है, बताए, butterfly colorful होती है, colorful होती है, बहुत सारे color होते है, butterfly में, and its spelling is b-u-t-e-r-f-l-y, butterfly, butterfly means titli, इसके बाद देखिए, scorpion, क्या है यह, scorpion, scorpion, scorpion means क्या होता है, big shoe, बिच्चु होता है, बहुत बड़ा होता है, कितना डरावना भी तो होता है, यह c-o-r-p-i-o-n, scorpion, scorpion means big shoe, एक बार फिर से आप देख लीजिए, हमने क्या क्या पढ़ा, कौन-कौन से insect name हमने पढ़ा, cockroach, spider, wasp, ladybird, ant, mosquito, butterfly, honeybee, housefly, grasshopper, and last, scorpion, अब यह देखो, आपके book में सबसे एकदम corner में, right corner में क्या लिखा हुआ है, activity, क्या है, activity हमको करनी है, which insect have eight legs, कौन से insect के आठ पैर होते हैं, कौन से insect के eight legs होते हैं, spider के होते हैं, फिर butterfly के, spider के होते हैं ना eight legs, तो हम spider पर ऐसे हम क्या करेंगे, spider के सामने जो circle है, उस पर हम tick का निशान कर देंगे, and be, which insect causes malaria, कौन से insect से malaria फैलता है, malaria फैलने का कौन सा कारण है, क्युडा मकोडा, cockroach है या फिर mosquito, mosquito की वज़े से malaria बिमारी फैलती है, malaria disease किस से फैलती है, mosquito से, तो हम mosquito के सामने जो circle है, उसमें हम tick कर देंगे, समझे आप, तो बिटा, आज के लिए बस इतना ही, आपको सारी pigs provide कर दी जाएगी, and your homework will be, इनकी सारी spellings आप better learn करिएगा, और यह जो activity है, इसको आपके अपने copy में mention भी करना है, ठीक है, और इसको अपनी copy में भी उतारना है, सारा आपको, सारा आपको copy में उतारना पड़ेगा, okay, bye bye, and take care.